हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। Government of India department of atomic energy की तरफ से शिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें प्रेप, पीआरटी और टीजीटी में vacancy आई है। यहाँ पर जो है पीआरटी के लिए और प्री प्राइमरी सेक्शन के लिए 40 ईयर तक के कैंडिडेट जो है आवेदन कर सकते हैं और टीजीटी के लिए आवेदन करेंगे 45 ईयर तक के कैंडिडेट। अनुभव बिल्कुल नहीं चाहिए, तो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए काफ़ी अच्छा मौका है, क्योंकि बहुत सारी vacancy आती हैं बट अनुभव मांगते हैं और जिनके पास कोई भी अनुभव नहीं होता है तो ऐसे में वो अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो ऐसी vacancy पर बिल्कुल आप नज़र रखें जहां पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है और एक साल या दो साल आप यहां पर अगर काम करते हैं, अनुभव आपको मिल जाता है, तो फिर आप अपने ही राज्य में जो है vacancy आती हैं, ऐसी अच्छी vacancy आती हैं बड़े स्कूल्स की, तो आप वहां पर भी जो है अप्लाई कर सकते हो। इसमें महिला कैंडिडेट को 10 वर्ष की छूट है, यानी कि प्री प्राइमरी के लिए जो है 50 वर्ष तक की कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगी महिला कैंडिडेट। एस सी एस टी को 5 वर्ष की छूट है, ओबीसी को 3 वर्ष की छूट दी गई है। बीएड, बीटीसी, डीएलएड, एनटीटी कोर्स किए हुए कैंडिडेट सभी आवेदन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे। Atomic Energy Central School से vacancy है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है www.nfc.government.in। यहाँ पर जो है सबसे ऊपर रिक्रूटमेंट सेक्शन है, इस पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे। TGT English, TGT maths and physics, TGT biochemistry, TGT physical education teacher male and female. तो यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन में आपने ये सब्जेक्ट पढ़ा हो तीनों साल, कितनी परसेंटेज होनी चाहिए ये कुछ भी नहीं है, कितनी भी हो, साथ में बीएड होना ज़रूरी है। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए फिजिकल एजुकेशन में बैचलर डिग्री। पीआरटी के लिए जो है बीएड वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, डीएलएड वाले कैंडिडेट, बीएलएड वाले, बीएड वाले सभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। पीआरटी के लिए, प्राइमरी टीचर्स के लिए। प्रेप टीचर्स यानी प्री प्राइमरी के लिए ट्वेल्थ के साथ में डिप्लोमा नर्सरी टीचर एजुकेशन या प्री स्कूल एजुकेशन या early childhood education programme DECEd या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई हो आपका, जो कि 2 सालों से कम का नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसमें जो है बीएड नर्सरी वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश आपने पढ़ी हो, जो भी प्रेप टीचर्स के लिए अप्लाई करेंगे तो इंग्लिश आपने ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी होनी ज़रूरी है। English medium is essential.
मोड ऑफ सिलेक्शन क्या रहेगा, तो रिटन test होगा और स्किल test रहने वाला है। तो यहाँ पर detail of post, pay and upper age limit दी हुई है। पीआरटी या फिर प्री प्राइमरी के लिए 40 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और टीजीटी के लिए 45 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। आयु सीमा में छूट एससी एसटी को 5 साल की, ओबीसी को 3 साल की, वुमेन कैंडिडेट को 10 साल की, फिजिकली चैलेंज्ड को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहने वाली है। ठीक है, सैलरी यहाँ पर क्या रहेगी, तो जो केवीएस की सैलरी रहती है वही है, क्योंकि ये सेंट्रल स्कूल ही है। Twenty one thousand two hundred fifty per month जो है इसमें पीआरटी या फिर प्री प्राइमरी टीचर्स की रहने वाली है। पर पीरियड अगर आप यहाँ पर काम करते हैं तो मैक्सिमम पाँच पीरियड आप ले सकते हैं। पर पीरियड वन सेवेंटी रुपीज़ रहेंगे। टीजीटी में सैलरी जो है twenty six thousand two hundred fifty per month है। ठीक है, अब किसी को जो है बहुत आवश्यकता है तो बिल्कुल यहाँ पर आवेदन करें। सैलरी जो है यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलती है। आप जानते हैं कि केवीएस ये जो गवर्नमेंट स्कूल रहते हैं तो इसमें बिल्कुल समय पर सैलरी दी जाती है। इसमें और भी आप लोगों को ये है कि अगर आप कम टाइम दे सकें और गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर पर पीरियड के अकॉर्डिंग आप पढ़ा सकते हैं। ठीक है, टीजीटी में जो है पर पीरियड two hundred ten rupees यहाँ पर पे करेंगे। अब कैसे जो है भेजना है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, आप रिक्रूटमेंट सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को एडवर्टीजमेंट के नीचे एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। सबसे पहले जो है इसे डाउनलोड करके और प्रिंट निकालना है। ठीक है, प्रिंट निकालने के बाद आपको क्या करना है, समय दिया है इन्होंने एक दिसंबर 2024 से लेकर 16 दिसंबर 2024, 16 दिसंबर 2024 तक पहुंच जाना चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी यहाँ पर है। भेजना किस एड्रेस पर है, तो यहाँ पर एड्रेस लिखा है to principal coordination atomic energy central school two, ठीक है, central school two, D A E colony, E C I L post, Hyderabad five double zero triple zero six two, ये एड्रेस है। तो स्कूल में जाकर भी आप लोग सबमिट करवा सकते हैं, नहीं दूर रहते हैं तो बाय पोस्ट आप भेज सकते हैं। Only short listed candidate will be called for written test and they must bring the original certificate on the day of written test for verification. तो सबसे पहले तो कैंडिडेट्स को जो है शॉर्ट लिस्टेड करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर लिस्ट आएगी, आप उसमें अपना नाम देखेंगे। अगर आपका नाम है तो रिटन test जब होगा तो आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट अपने लेके जाने हैं। जिस दिन आपका test होगा उसी दिन जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी ये लोग करने वाले हैं। ठीक है, तो ये पूरा जो है नोटिफिकेशन था। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक के लिए इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करेंगे, वहाँ पर आप लोगों को लिंक ज़रूर मिलेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.